Kirti Azad ji आज कांग्रेस पार्टी में शामिल हो रहे हैं। मैं इनका तहे दिल से स्वागत करता हूं। जैसा कि आप जानते हो, दिल्ली से ही 93 टू 98 कीर्ति आजाद जी एक विधायक रहे। बिहार के दरभंगा कॉन्स्टिट्यूंसी से बार-बार लोकसभा में चुनाव जीत के एक सांसद के नाते उन्होंने काम किया। आज हर देशवासी जो क्रिकेट का शौकीन है वो धुरंधर बल्लेबाज के नाते भाई कीर्ति आजाद जी को पहचानता है। वर्ल्ड कप जब 83 में हमारा देश जीता, उस वर्ल्ड कप की टीम के साथ कीर्ति आजाद जी का एक बहुत बड़ा योगदान रहा है। कीर्ति जी एक स्वतंत्र सेनानी परिवार से आते हैं। भगवत झा आजाद साहब स्वतंत्र सेनानी रहे। बिहार और राष्ट्र की राजनीति में एक बहुत बड़ा नाम भगवत झा आजाद साहब का रहा। आज कांग्रेस पार्टी में Rahul Gandhi जी ने इनको हमारा ट्राई कलर खेस पहनाया, कांग्रेस पार्टी में शामिल हुए। हमारे स्टेट के सारे लीडर्स राहुल जी के वहाँ मौजूद रहे थे और हमारे स्टेट कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष मदन मोहन झा जी ने उसको सदस्य बनाने की पर्ची पे साइन करके सदस्य बनाया है। मैं, अ, कीर्ति आजाद जी को कहूँगा आपको संबोधित करें और उसके बाद हमारे स्टेट के नेता में से कोई कहना चाहेंगे तो कहेंगे और फिर आपके कोई सवाल होंगे, पर मेरी गुजारिश रहेगी कि आज मेरी ये प्रेस कॉन्फ्रेंस में खास तौर पे बिहार के इंचार्ज के नाते कर रहा हूं, ना कि राष्ट्रीय प्रवक्ता के नाते। तो आपके और सवालों के लिए अलग से प्रेस कॉन्फ्रेंस आज शायद आफ्टरनून में होगी, तो आज, अ, सवाल जो है इसी इश्यू को लिए ही रखेंगे तो ठीक रहेगा। कीर्ति आजाद जी।
धन्यवाद, अ, शक्ति सिंह जी। इससे पहले कि मैं कोई वक्तव्य दूं, मैं अपनी ओर से, अपने परिवार की ओर से हमारे पुलवामा में हुए शहीद जवानों को अपनी ओर से श्रद्धांजलि देता हूं, उनके जज्बे को सलाम करता हूं।
इस दुख की घड़ी में पूरा देश उनके शोक शोक से भरे परिवार के साथ खड़ा है। मैं तो केवल प्रधानमंत्री जी को एक उनका वक्तव्य याद दिलाना चाहता हूं, मैं सम्मान करता हूं उनका। उन्होंने कहा था, एक सर के बदले दस सर लेकर आऊंगा। मैं देश की आन बान शान मान मर्यादा के लिए क्रिकेट खेला, मेरे लिए देश से बढ़कर कुछ नहीं है। मैं केवल उनको यह याद दिलाना चाहता हूं कि वह एक के बदले एक भी सर अगर ले आए हो तो कृपया जरूर बताएं। आज भी दुर्घटना, आज भी घटना हुई है जिसमें हमारे चार लोग मारे गए, उसमें एक मेजर का भी शहादत हुई है। उस विषय पर आदरणीय शक्ति सिंह जी कह चुके हैं। मैं आज अपनी ज्वाइनिंग पर बात रखना चाहता हूं। मैं 26 साल से मैंने निस्वार्थ सेवा की भारतीय जनता पार्टी की, लेकिन पिछले कुछ वर्षों से जब से सरकार बनी है तब से मुखौटे के पीछे असली चेहरा सामने नजर आना शुरू हो गया। और उस समय मुझे अफसोस हुआ जब मैंने जुमले सुने, मैंने भ्रष्टाचार देखा, तब मेरे दिल में आए कि मेरे पिताजी जो इस 24 अकबर रोड से जिन्होंने अपने राजनीतिक जीवन शुरू की थी, जिनको कि जवाहरलाल नेहरू जी ने व्यक्तिगत रूप से पहली बार उन्नीस सौ बावन में संसद बनाया था जब वो केवल 26 साल के थे, मेरे दिल में ये बात आई कि मैं भी जाकर वहां सेवा करूं और घर वापसी करूं। और हमने घर वापसी की है। कांग्रेस ने सबसे पुरानी पार्टी है, देश की आज़ादी की लड़ाई लड़ी, देश की एकता और अखंडता के लिए आगे बढ़ते रहे, जिसने जातिवाद में विश्वास नहीं किया, जिसने देश को तोड़ने में विश्वास नहीं किया, वही जब जिस समय हम क्रिकेट खेलते हैं या किसी मैदान में रहते हैं, कोई भी खिलाड़ी हो, वह अपने देश के लिए खेलता है, देश की आन बान शान मान मर्यादा के लिए खेलता है। उसी प्रकार से congress party ने देश की आन बान शान मान मर्यादा के लिए काम किया। और मेरे लिए सौभाग्य की बात है कि आज हमारे नौजवान कर्मठ ऊर्जावान राष्ट्रीय अध्यक्ष श्री Rahul Gandhi जी ने मुझे यह पटका दिया, अपने हाथों से पहनाया, और मैं धन्यवाद करता हूं कि congress party ने मुझे प्यार से लिया है और कहा है कि आपको कोई भी तकलीफ यहां पर नहीं होगी।
मैंने पिछले पांच सालों में केवल जुमले सुने। मेरे पास सरकारी दस्तावेज 400 कागज थे और सरकारी कागज थे। एक निजी संस्था थी Delhi and district cricket association, जिसके अध्यक्ष अभी के वर्तमान में वित्त मंत्री श्री arun jaitley जी थे, जिसका पार्टी से कोई लेना देना नहीं था, जिसका सरकार से कोई लेना देना नहीं था, जिसके बारे में मैं पिछले 15 से 20 सालों से उसके भ्रष्टाचार, 400 करोड़ रुपए के भ्रष्टाचार के बारे में बात कर रहा था। मुझे दुख हुआ कि पार्टी में मेरी बात नहीं सुनी गई। प्रधानमंत्री जी ने कहा था, बड़ी प्रसन्नता हुई थी मुझे जब उन्होंने कहा था ना खाऊंगा ना खाने दूंगा। जो भारतीय जनता पार्टी अपने आप को विश्व की सबसे बड़ी पार्टी कहती है, जो भ्रष्टाचार के विरुद्ध लड़ने की बातें करती थी, उसके सामने जब सरकारी दस्तावेज मैंने पेश किए तो मेरे पीठ में छुरा भोंका गया। कैसा सिला दिया तूने मेरे प्यार का, यार नहीं लूट लिया घर यार का। और मैं तभी उस वक्त समझ गया कि और जुमलों की तरह न खाऊंगा न खाने दूंगा भी एक जुमला है। जिस प्रकार का व्यवहार मुझ पर किया गया, मैं गांव देहात जाता हूं तो लोग पूछते हैं कि काला धन कहां गया, 15-15 लाख जो हमारे अकाउंट में आने थे वो कहां गए, क्या जवाब दूं? जब पढ़े लिखे मुझसे पूछते हैं कि 2 करोड़ नौकरियां कहां गईं जो साल में मिलनी थी, तो उनको मैं क्या जवाब दूं? मिथिलांचल उत्तर बिहार की जो उपेक्षा की गई, स्मार्ट सिटी में एक भी सिटी नहीं लिया गया, जो गंगा स्वच्छ हो जाएगी, ना मैं आया हूं ना गया हूं, मुझे गंगा मैया ने बुलाया है, आज उसका क्या हुआ? Stand up India, startup India, नाम सुने हमने लेकिन केवल घपले हुए। मुझे आज भी याद है जिस समय उन्होंने कहा था मैं अगर 100 दिन में सरकार बनने के बाद काला धन नहीं लेकर के आया तो 100 दिन में आप मुझे चौक पर खड़ा करके कुछ भी करना। आज 5 साल पूरे हो चुके हैं। आंतरिक लोकतंत्र, इंटरनल डेमोक्रेसी पार्टी में खत्म हो चुकी है, कोई आवाज सुनने को तैयार नहीं। सोशल मीडिया पर बैठकर मेंबर बना लेने से कोई सबसे एक नंबर का पार्टी नहीं बन जाता है। और ये सारी चीजें मुझे खचोटती हैं। मैं अपने क्षेत्र में जाता हूं, जब लोग मुझसे पूछते हैं तो यह चीज मुझे खचोटती है, मेरे दिल पे चोट, चोट लगती है। और इन सभी चीजों को देखकर जब मैंने देखा कि यह केवल जुमले चल रहे हैं, जुमलों के अलावा और कुछ नहीं हो रहा है, तो फिर मैंने अपने पिता के घर में वापस आने का, जो अनाथ हो गया था राजनीतिक रूप से, मुझे राजनीतिक परिवार मिला। यह परिवार राजनीतिक परिवार ही नहीं, एक अपना परिवार सा है और मुझे बड़ी प्रसन्नता है कि वापस मैं कांग्रेस में आया हूं। मैं और अधिक इसके तो नहीं कहूंगा, लेकिन रफाल एक मुद्दा है जिसके बारे में अनेकों बार यहां तक कि भारतीय जनता पार्टी के सांसद भी इस पर शंका करते हैं कि रफाल के अंदर बहुत बड़ा घोटाला हुआ है। वह सरकार जनता को क्या सच बोलेगी जो सरकार सुप्रीम कोर्ट में झूठे एफिडेविट देती हो। आप लोगों ने ये देखा कि अभी इन्होंने सीएजी का रिपोर्ट दिया है और इन्होंने सुप्रीम कोर्ट में कह दिया कि सीएजी रिपोर्ट दे दी गई और पीएससी ने देख लिया है। जो उच्चतम न्यायालय को झूठ बोले वो तो आम जनता को बेवकूफ बनाने में माहिर है। मैं तो सिर्फ प्रधानमंत्री जी को उनको याद दिलाना चाहता हूं कि आपने जितने जुमले दिए थे कम से कम उसके बारे में जो आप इतने भाषण कर रहे हैं, जवानों की शहादत के बाद जगह-जगह आप शिलान्यास कर रहे हैं, कम से कम यह जुमले उनके बारे में भी कुछ वक्तव्य अवश्य दें, जिससे कम से कम नौकरियों के बारे में पता लग सके, काला धन के बारे में पता लग सके, गंगा साफ हुई कि नहीं हुई उसके बारे में पता लग सके, स्मार्ट सिटीज का क्या हुआ उसके बारे में पता लग सके। मैं एक बार पुनः पूरे कांग्रेस परिवार का, विशेषकर अध्यक्ष जी का, श्री Rahul Gandhi जी का, शक्ति सिंह जी का, आदरणीय मदन मोहन झा जी का, आदरणीय सदानंद सिंह जी का, आदरणीय अखिलेश सिंह जी का, आदरणीय राठौर जी का, प्रियंका जी का, सबका, प्रणब जी का, सबका धन्यवाद करता हूं कि आपने मुझे परिवार में वापस सम्मिलित किया है। मैं अपनी ओर से एक कार्यकर्ता के रूप में जो भी मुझसे कार्य आप देंगे मैं करूंगा और जिस राह पर जैसे कहेंगे वैसे चलूंगा। बहुत बहुत धन्यवाद।
थैंक यू। सदन बाबू कुछ कहना चाहें?